Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग 4 जनवरी 2022 को जो ONLINE EXAM हुआ था उसका सेकंड पेपर का हिंदी का पेपर सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प चुनिए। सबसे पहले हमें गद्यांश को पढ़ना है, फिर उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है उसको सॉल्व करेंगे। भौगोलिक दृष्टि से भारत विविधताओं का देश है तथा सांस्कृतिक रूप से एक इकाई के रूप में इसका अस्तित्व प्राचीन काल से बना हुआ है। इस विशाल देश में उत्तर का पर्वतीय भूभाग है जिसकी सीमा पूर्व में ब्रह्मपुत्र और पश्चिम में सिंधु नदियों तक विस्तृत है। इसके साथ ही गंगा, यमुना, सतलुज की उपजाऊ कृष्ण भूमि, कृषि भूमि, विंध्य और दक्षिण के वनों से आच्छादित पठारी भूभाग, पश्चिम में थार का रेगिस्तान, दक्षिण का तटीय प्रदेश तथा पूर्व में असम और मेघालय का अतिवृष्टि का सुरम्य क्षेत्र सम्मिलित है। इस भौगोलिक विभिन्नता के अतिरिक्त इस देश में आर्थिक और सामाजिक विभिन्नता भी सॉरी भिन्नता भी पर्याप्त रूप से विद्यमान है। वस्तुतः इन भिन्नताओं के कारण भारत में अनेक सांस्कृतिक उपधाराएं विकसित होकर पल्लवित और पुष्पित हुई हैं। संस्कृति की सकारात्मक देश के लोगों की निपुणता, नेतृत्व, संयम, उत्कंठा पर निर्भर करती है। जिस जन समुदाय में अपने देश की समस्याओं को सुलझाने की प्रबल इच्छा हो उस देश की संस्कृति सृजनात्मक अवश्य होगी। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा पैराग्राफ। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को पढ़ लेते हैं। पहला क्वेश्चन है 91 नंबर का क्वेश्चन, गद्यांश के अनुसार संस्कृति की सकारात्मकता देशवासियों के किन गुणों पर निर्भर करती है? आज्ञाकारिता, निपुणता, सौजन्यता या सदृशता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, निपुणता। गद्यांश के अनुसार संस्कृति की सकारात्मकता देशवासियों के निपुणता के गुणों पर निर्भर करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 92, भारत के पश्चिम का भूभाग कैसा है? तटीय, उपजाऊ, रेतीला या अतिवृष्टि वाला। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, रेतीला। भारत के पश्चिम का भूभाग कैसा है? रेतीला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 94, 93, भौगोलिक दृष्टि से भारत विविधताओं का देश है। भौगोलिक विविधता से क्या तात्पर्य है? तो भौगोलिक विविधता से तात्पर्य जलवायु की विविधता। ऑप्शन नंबर 4 हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 94, उत्तर दिशा के पर्वतीय भूभाग की सीमा कहाँ से कहाँ तक विस्तृत है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1, पूर्व में ब्रह्मपुत्र और पश्चिम में सिंधु नदी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 95, गद्यांश में किस प्रकार की भिन्नता की बात नहीं कही गई है? आर्थिक, सामाजिक, बौद्धिक या भौगोलिक। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा, बौद्धिक। गद्यांश में बौद्धिक भिन्नता की बात नहीं कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 96, भारत में अनेक सांस्कृतिक उपधाराएं विकसित होने का क्या कारण है? इसके भूभाग की विशालता, इसमें पाई जाने वाली विविधता, देशवासियों की निपुणता या जन समुदाय की सृजनात्मकता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, इसमें पाई जाने वाली विविधता। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नाइन्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, मेघालय शब्द का संधि विच्छेद है। तो फ्रेंड्स ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर तीन, मेघ प्लस आलय। मेघ प्लस आलय बराबर हो जाएगा मेघालय। मेघालय का संधि विच्छेद होगा मेघ प्लस आलय। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्टी एट, पल्लवित और पुष्पित हुई हैं रेखांकित से क्या तात्पर्य है? समृद्ध, बलिष्ठ, पैदा या विकृत? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, समृद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नाइन्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, सांस्कृतिक शब्द में प्रत्यय है। तो सांस्कृतिक शब्द में प्रत्यय कौन सा है हमारा? एक। एक प्रत्यय से मिलकर बना है सांस्कृतिक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ninety sorry one hundred number question होगा ये। निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहले हमें इस पद्यांश को पढ़ना है, फिर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देना है। राजा बसंत वर्षा ऋतुओं की रानी, लेकिन दोनों की कितनी भिन्न कहानी। राजा के मुख में हंसी, कंठ में माला, रानी का अंतर विकल, दुर्गों में पानी, दृगों में पानी। डोलती सुरभि राजा घर कोने कोने, परियां सेवा में खड़ी सजाकर दोने। खोले अलके रानी व्याकुल सी आई, उमड़ी जाने क्या व्यथा लगी बह रोने। रानी रो पोछे पोछो न अश्रु अंचल से, राजा अबोध खेले कचनार कमल से। राजा के मन में कैसे कुसुम खिलेंगे, सींचो न धरा यदि तुम आंसू के जल से। फ्रेंड्स ये हमारा पद्यांश था, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है, चलिए पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड है हमारा। काव्यांश में किन दो ऋतुओं की बात कही गई है? तो काव्यांश में कही गई है फ्रेंड्स बसंत और वर्षा ऋतु की बात। तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred one number question, काव्यांश की किस पंक्ति से पता चलता है कि बसंत ऋतु में चारों ओर सुगंध व्याप्त है? रानी का अंतर विकल जगों में पानी नहीं, खोले अलके रानी व्याकुल सी आई नहीं, डोलती सुरभि राजा घर कोने कोने। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इस पंक्ति से ये पता चलता है कि बसंत ऋतु में चारों ओर सुगंध व्याप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड टू, दृगों में पानी, दृगों का अर्थ नेत्र है। ऋतुओं के ऋतुओं की रानी वर्षा के दृग कौन हो सकते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री मेघ। ऋतुओं की रानी वर्षा के दृग कौन हो सकते हैं? मेघ हो सकते हैं। मेघ मीन्स होता है फ्रेंड्स बादल। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड थ्री, बसंत ऋतु में फूलों का खिलना संभव नहीं होगा यदि उपयुक्त पंक्ति का चयन करें। यदि डैश उपयुक्त पंक्ति का चयन करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number four four सींचो न धरा यदि तुम आंसू के जल से। इसका राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड फोर, किस विकल्प में सभी शब्द कुसुम के पर्यायवाची हैं? तो ऑप्शन नंबर हमारा हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन, सुमन, प्रसून और पुष्प, ये तीनों ही पर्यायवाची किसके हैं? कुसुम के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 105, राजा अबोध खेले कचनार कमल से पंक्ति का भाव है। चारों ओर नाना प्रकार के फूलों की छटा व्याप्त है। कचनार व कमल के फूलों से राजा खेल रहे हैं। चारों ओर खिले फूलों से राजा खेलना चाहते हैं। कचनार व कमल की सुगंध चारों ओर व्याप्त है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर वन, चारों ओर नाना प्रकार के फूलों की छटा व्याप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 106 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारत के संविधान की अनुसूची में नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number four, Mizo. Mizo भाषा जो है वो हमारे संविधान की अनुसूची में आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है। हिंदी, तमिल, तमिल, हिंदी और उर्दू ये तीनों ही भाषाएं हमारे भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 107, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं क्वेश्चन को। एक शिक्षार्थी कक्षा में अपने अध्यापक की बात को ध्यानपूर्वक सुनता है या सुनती है और अगले दिन प्रदत्त कार्य पूरा करने के लिए अध्यापक की बातें, बातों के मुख्य बिंदु लिखती भी है। इस प्रकार के श्रवण को क्या कहा जाता है? तो इस प्रकार के श्रवण को कहा जाता है फ्रेंड्स गहन श्रवण। ऑप्शन नंबर फोर हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 108 नंबर क्वेश्चन, एक अध्यापिका ने अपने शिक्षार्थियों को दो पहेलियाँ सुनाई और जोड़ों में बैठकर उनका समाधान खोजने के लिए कहा। एक को कहा कि वह जो भी सोच रही है उसे बोलकर पहेली का हल निकाले और दूसरे को दूसरी पहेली का हल इसी तरीके से ढूंढना है। इस गतिविधि को क्या कहा जाएगा? तो इस गति को, गतिविधि को कहा जाएगा सोचकर लिखा गया संलेख, think aloud protocol. Option number four हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा <clears throat> 109 क्वेश्चन, एक अध्यापक समाचार पत्र से एक गद्य खंड का चयन करती है और उसमें प्रत्येक पांचवें शब्द जो प्रिय शब्द है को हटा देती है और विद्यार्थियों द्वारा इस गद्य खंड में से हटा में से हटाए गए शब्दों को भरने के लिए एक आकलन कार्य तैयार करती है। इस प्रकार के आकलन कार्य को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इस प्रकार के आकलन कार्य को कहते हैं क्लोज कार्य। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही हो जाएगा, क्लोज कार्य कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 110, शब्द भंडार और भाषा के अन्य पहलुओं के शिक्षण अधिगम के लिए अध्यापकों द्वारा प्रयोग में लाई जा रही सामग्री और वस्तुओं को किस रूप में जाना जाता है? तो फ्रेंड्स इन्हें जाना जाता है हमारी वास्तविक वस्तुओं के रूप में। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 111, व्याकरण के शिक्षा अधिगम के लिए कौन सा तरीका आदर्श होगा? सहज भाव से चल रहे विमर्श में व्याकरणिक नियमों को प्रस्तुत करना और शिक्षार्थियों को उन्हें पहचानने के अवसर देना। नंबर दो, शिक्षार्थियों को पहले नियम बताना और फिर विस्तृत व्याख्या करना, फिर गतिविधि करना। नंबर तीन, वाक्यों में नियम संचरित कर जितना अधिक संभव हो सके अभ्यास करवाना। नंबर चार, नियम बताना और शिक्षार्थियों को नियम याद करने के लिए मदद करना। तो इसका right answer option number one हो जाएगा। सहज भाव से चल रहे विमर्श में व्याकरणिक नियमों को प्रस्तुत करना और शिक्षार्थियों को उन्हें पहचानने के अवसर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred twelve number question. लिंग दो किसी पठन सामग्री या बोले गए कथन में कुछ शब्दों की पहचान कर लेता है, परंतु स्वयं से उनका प्रयोग नहीं कर पाता। इन शब्दों को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, इन शब्दों को कहते हैं निष्क्रिय शब्द संपदा। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? निष्क्रिय शब्द संपदा। ऑप्शन नंबर टू हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred thirteen number question. Rahim नौ बजे के समाचार प्रतिदिन सुनता है और अपने कुछ मित्रों के साथ कुछ खबरें साझा करता है। इस प्रकार के श्रवण को क्या कहते हैं? तो इस प्रकार के श्रवण को कहते हैं फ्रेंड्स नंबर टू विस्तृत श्रवण। हमारा ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा option number four one hundred fourteen, question number one hundred fourteen. एक अध्यापक अपनी कक्षा में दस वाक्यों के अनुच्छेद का श्रुतलेख कर पाती है। वह अनुच्छेद को दो बार पढ़ती है और अपने शिक्षार्थियों को ध्यानपूर्वक सुनने के लिए कहती है और सुनकर उसी अनुच्छेद को लिखने के लिए कहती है। शिक्षार्थियों को अनुच्छेद हूबहू नहीं लिखना है, उन्हें अनुच्छेद का सार या प्रमुख मुख्य बिंदु ग्रहण करना है। अध्यापक यहाँ पर श्रवण शिक्षण की कौन सी युक्ति अपना रही हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, शीर्ष पाद उपागम या टॉप टॉप डाउन उपागम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred fifteen number question. नीचे कक्षा आठ के शिक्षार्थियों के लिए प्रदत्त कार्य का उल्लेख है, इसे किस तरह का लेखन कहेंगे? जोड़ों में बैठकर चर्चा करो, मुख्य बिंदुओं को लिख लो और विषय के पक्ष तथा विपक्ष के लिए दो दो तर्क देते हुए एक अच्छा लेख तैयार करो। विश्व के सभी देशों को जलवायु परिवर्तन प्रभावित कर रहा है, यह विषय है। तो यह विषय है फ्रेंड्स तर्कमूलक लेखन। इसका right answer option number one हो जाएगा, तर्कमूलक लेखन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred sixteen number question. भाषा के बारे में कौन सा सही है? एक बोली में अनेक भाषाएँ होती हैं, गलत। भाषा एक भाषा के लिए लिपि का होना अनिवार्य है, तभी भाषा के वह भाषा कहलाएगी, नहीं। भाषा के लिए एक क्षेत्र विशेष का होना जरूरी है, नहीं। एक भाषा में कई बोलियां होती हैं। ऑप्शन नंबर फोर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, एक भाषा में कई बोलियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred seventeen number question.
भाषा अधिगम के लिए कौन सी सामग्री प्रामाणिक नहीं है? समाचार पत्र का कोई लेख गलत, किसी पत्रिका का कार्टून गलत, एक खिलौना या बंदर बंदर गुड़िया गलत, अध्यापक द्वारा कल्पित पाठ्य सामग्री। तो इसका right answer option number four हो जाएगा, अध्यापक द्वारा कल्पित पाठ्य सामग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड एटीन, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा के आकलन हेतु प्रमाणिक जांच कार्य नहीं है? एक वृक्ष की आत्मकथा लिखो। कल्पना करें कि आप अपने घर के बाहर लगा हुआ एक वृक्ष है और अपनी कहानी बता रहे हैं। नंबर तीन, किसी क्षेत्र में चित्र में दिए गए दृश्य का वर्णन अपने शब्दों में करो। नंबर चार, अपने विद्यालय आते हुए अपने रास्ते में दो पुरुषों को झगड़ा करते हुए देखा, इस घटना का वर्णन करो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, वृक्ष की आत्मकथा लिखो। ये वाला जो है एक प्रामाणिक जांच कार्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred nineteen number question, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भाषा शिक्षा और भाषा अधिगम को किस रूप में वर्णित करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, बहुभाषावाद और भाषा की सत्ता के रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा one hundred twenty number question, ये लास्ट क्वेश्चन है इस पेपर का। एक कक्षा आठ की अध्यापिका विद्यार्थियों के पाँच पाँच के समूह बनाती है और आंकड़ा का आंकड़ा का संग आंकड़ों का संग्रह, आंकड़ों का विश्लेषण, रिपोर्ट लेखन का कार्य सहयोगात्मक रूप से करने का समूह कार्य देती है। इस गतिविधि को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स इस गतिविधि को कहते हैं परियोजना कार्य। क्या कहते हैं फ्रेंड्स? परियोजना कार्य। ऑप्शन नंबर टू हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स चार जनवरी 2022 के सेकंड पेपर का हिंदी का पेपर सॉल्व हो चुका है। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।